आज भी मेरी फीस जमा नहीं होगी, ना जाने मेरी मैडम आज मेरा क्या करेंगी। मैं आज की परीक्षा में बैठ पाऊंगी या फिर बाहर निकाल दिया जाएगा। कुछ इस प्रकार अपने आप से बात करती हुई आठ वर्षीय सोनल अपने छोटे छोटे पैरों से तेजी से चलते हुए स्कूल की तरफ जा रही थी। आज स्कूल में सोनल की परीक्षा थी और उसकी स्कूल की फीस जमा नहीं हुई थी। महीने की दस तारीख तक जिस छात्र की फीस जमा नहीं होती उसे कक्षा से निष्कासित करने की विद्यालय की परंपरा थी। सोनल एक गरीब परिवार की बच्ची थी। उसके पिता की आमदनी बहुत कम थी, फिर भी वह अपनी बच्ची को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना चाहते थे। अक्सर उन्हें फीस देने में थोड़ी देरी हो जाती थी। इस बार भी अभी उसकी फीस जमा नहीं हुई थी और परीक्षा शुरू हो गई थी। सोनल इतनी कम आयु में भी बहुत समझदार बच्ची थी। उसने अपने माता पिता को परेशान नहीं किया और रास्ते भर यह सोचती रही कि आज उसे फिर डांट पड़ेगी या कक्षा से बाहर निकाल दिया जाएगा या हो सकता है उसे परीक्षा ना देने दी जाए। फिर भी वह अपने विषय में ना सोचते हुए ईश्वर से प्रार्थना कर रही थी कि वह कुछ चमत्कार करें कि उसके पिता की आमदनी बढ़ जाए। वह आए दिन ऐसी कल्पना करती थी कि काश वह बड़ी हो जाती और ढेर सारा पैसा कमाकर अपने पिता की सहायता करती। आखिरकार अपनी कल्पनाओं में खोई सोनल विद्यालय में अपनी कक्षा तक पहुंच ही गई। जैसे ही बच्चों को प्रश्न पत्र बांटे गए, वैसे ही एक अध्यापिका ने आकर कहा, जिन छात्रों की फीस जमा नहीं है वह सभी प्रधानाचार्य के कक्ष में चले जाएं। डरी सहमी हुई सोनल धीरे धीरे प्रधानाचार्य के कक्ष की ओर बढ़ रही थी, क्योंकि प्रधानाचार्य की सहायक अध्यापिका बहुत ही निष्ठुर स्वभाव की थी। वह छात्रों को देखते ही बिना वजह मारना पीटना प्रारंभ कर देती थी।
सभी छात्र एक कतार में खड़े हो गए, मानो सभी किसी जेल के मुजरिम हों। इन मासूम बच्चों का यही दोष था कि इनके माता-पिता विद्यालय की फीस जमा करने में दो दिन की देरी कर रहे थे। सोनल का चेहरा लाल हो उठा था। उसकी आंखों में आंसू थे कि एक बार फिर अपने माता-पिता का अपमान उसे सुनना पड़ेगा। वह मन ही मन ईश्वर से प्रार्थना कर रही थी और अपनी बारी का इंतज़ार कर रही थी। तभी एक आवाज़ उसके कानों में पड़ी, सोनल, तुम यहाँ क्यों आई हो? तुम अपनी कक्षा में वापस जाओ। तुम्हारे घर से टेलीफोन आया था, तुम्हारी फीस बीस तारीख तक जमा कर दी जाएगी। सोनल ने आंखें खोली और अध्यापिका की ओर देखा। उन्होंने कहा, हाँ, मैं तुम्ही से कह रही हूँ, तुम्हारे घर से टेलीफोन आया था, तुम जाओ। खुशी के आंसू आंखों में भरे हुए वह अपनी कक्षा की ओर गई और प्रश्न पत्र हल करने लगी। सोनल मन ही मन अपने पिता का धन्यवाद कर रही थी। उसे लगा उसके बिना बताए ही उसके पिता ने फीस की बात जान ली और विद्यालय में टेलीफोन कर दिया। सोनल स्कूल की छुट्टी के बाद जब घर पहुंची तो सारी कहानी अपनी माँ को कह सुनाई। उसकी माँ ने कहा, बेटा, हमारे घर तो कोई टेलीफोन है नहीं, तुम्हारे पिता के पास किसी प्रकार का फ़ोन नहीं है। तुम तो जानती हो हम पड़ोस में जाते हैं फ़ोन करने के लिए। यही बात सोनल के पिता ने भी उससे कही तो वह आश्चर्यचकित हो गई। वास्तव में उस छोटी बच्ची की श्रद्धा और विश्वास को देखते हुए ईश्वर ने ही उसके विद्यालय में टेलीफोन करके उसे विपत्ति से बाहर निकाला था। यदि आपका मन साफ हो तो किसी भी आयु में ईश्वर स्वयं चलकर आपकी सहायता करने कहीं पर भी आ सकते हैं। कहानी की सीख, बच्चों का मन कोमल होता है, इसलिए विद्यालय में उनके साथ मानवतापूर्ण व्यवहार किया जाना चाहिए। दूसरी सीख, ईश्वर हमारी सहायता के लिए कुछ भी कर सकते हैं।